कलम्ना के भरतवाड़ा इलाके में एक महीला ने पती की हत्या के लिए 40,000 रुपए की सुपारी दी दी पती की जान बज जाने से मामला सोमवार को खुल कर सामने आ गया गायल महेश बाड़ाई को शाष्की अस्पताल में भरती किया गया है महेश की हत्या के प्रयास के आरोप में कलम्ना पुलिस ने उसकी पतनी मिनाक्षी महेश बाड़ाई मिनाक्षी के दोस्त रोहित विजे गाफ तूरे और महेश तुलसीराम गेडाम को गरफतार किया है आर प्रूपी मिनाक्षी ने ही पती महेश बाड़ाई की हत्या की साजिश रची थी। प्रूपी मिनाक्षी ने कमरे का दर्वाजा खुला रखा आरूपी रोहित और उसका दोस्त महेश बाड़ाई को उसी चादर में लपेट दिया और उसके पीट पर चाकू से वार कर दिया। महेश बाड़ाई नीचे गिर पड़ा। वह जोर जोर से चिलाने लगा। पकड़े जाने के डर से रोहे तो महेश भाग खड़े हुए। पडोसियों ने देख वह रोने लगी। गटना की जानकारी कलमना थाने पहुची। पुलिस गटना इस्तल पर पहुची ओ महेश बाड़ाई को शाज की अस्पताल भिजवाया। शक्की सोई पतनी पर होने के कारें पुलिस ने उसे हिरासत में लेकर पूस्ताज की। बेद खुलने पर उसने पुलिस को बताए कि वो अपने पती से छुटकारा पाना चाहती थी। इसके लिए उसने महेश बाड़ाई की हत्या की साजिश रची। इसके लिए उसने अपने दोस्त रोहित को उसकी हत्या की 40,000 रुपे में सुपारी दी थी। थानेदा विनोत पातिल के मार्ग दर्शन में कलमना पुलिस ने हत्या के प्रियास का मामलत दर्च किया। पुलिस ने महेश बाड़ाई की हत्या के प्रयास के आरोप में उसकी पतनी मिनाक्षी बाड़ाई, रोहेत गावतूरे और महेश गेडाम को गरफतार कर लिया है। जबब यत्रा 23 पा पाठी वर हाट्शक नो वार है, तोला विचारला सदने खेंक लगती, तर्थी साड़े बाराई जो समरास में जोखलो, आनी इंघरत मिपकडी लाउन मी वखलो तो अचानक कोन वाई जो समरास दोनी समघरत आले, तर्थले एकाने माई चिरे वर चादर ट क्यामरा परसन अखिलेश भारत द्वाज के साथ अभिशेक पांसी BCN न्यूस नागपूर